Current Affairs Funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और इस वीडियो सेशन में हम हाल ही में संपन्न चार राज्यों जिनमें केरल, आसाम, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल और एक केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी में संपन्न विधानसभा चुनाव के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। कौन यहाँ पर नया मुख्यमंत्री बना है, कौन सी सीट से कौन जीता है, कौन हारा है, इन सभी बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। वीडियो के अंत में काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न भी है आपके लिए, जिसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा कि हमारी वन ईयर की मेंबरशिप आप अवेल कर सकते हैं, जिसके अंतर्गत आपको चैनल पर अपलोड होने वाली current affairs video PDF format में मिल जाएगी। इसके लिए आप टू फोर्टी नाइन रुपीज़ पे कर सकते हैं और ये मेंबरशिप आपकी एक साल के लिए वैलिड रहेगी। इसमें आपको daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली पीडीएफ प्रोवाइड कराई जाती है। साथ ही जो भी हम topic wise current affairs video बनाते हैं, जैसे कि appointments, obituaries, days and themes, books and authors, important committees, banks in news और जो भी इस तरह की हम वीडियोस आपके लिए बनाते हैं, ये भी आपको पीडीएफ फॉर्मेट में प्रोवाइड कराई जाती है। तो मेंबरशिप पाने का लिंक आपको इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। कोई भी आपकी क्वेरी हो, कुछ भी आप जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। तो सबसे पहला राज्य है हमारे पास वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल। तो देखिए यहाँ पर टोटल सीट्स तो 294 हैं, लेकिन इलेक्शन हुए हैं 292 सीट्स पर। दो सीट्स अभी वैकेंट हैं और यहाँ पर जल्द ही चुनाव होने वाले हैं। तो बात करते हैं, देखिए ये पूरी लिस्ट है किसने कितने सीट्स यहाँ पर जीती हैं। तो सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस, यानी टीएमसी, यहाँ पर 213 सीट्स जीती हैं। याद रखिएगा कितनी सीट्स जीती हैं, 213। और भारतीय जनता पार्टी इसमें दूसरे नंबर पर रही है, इसने 77 सीट्स यहाँ पर जीती हैं। तो चीफ मिनिस्टर बनी है टीएमसी की ममता बनर्जी, पहले भी यही चीफ मिनिस्टर थी और टीएमसी से हैं, ठीक है, ये तो आपको मालूम ही होगा। गवर्नर है यहाँ पर जगदीप धनखड़। लेकिन फ्रेंड्स ये याद रखिएगा कि ममता बनर्जी इस बार नंदीग्राम कॉन्स्टिट्यूएंसी से चुनाव लड़ी और इन्हें बीजेपी के शुभेंदु अधिकारी ने हरा दिया है। तो अब छः महीने के अंदर अंदर इनको किसी सेफ सीट से इलेक्शन जीतना होगा। और साथ ही आपको बता दें कि अब तक 2011 से 2021 तक ये मुख्यमंत्री रही हैं इस राज्य की, और किस कॉन्स्टिट्यूएंसी से रही हैं, भवानीपुर कॉन्स्टिट्यूएंसी से ये जीतती आई हैं। तो ये भी आप याद रखिएगा, इस बार इन्होंने नंदीग्राम कॉन्स्टिट्यूएंसी चुनी, इससे पहले ये भवानीपुर कॉन्स्टिट्यूएंसी से लड़ती आ रही हैं और जीतती भी आ रही हैं। नेक्स्ट स्टेट है हमारे पास आसाम। तो आसाम में 126 सीट्स हैं और 126 पर ही इलेक्शन हुए हैं। तो ये है पूरी लिस्ट। और सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है भारतीय जनता पार्टी बीजेपी, जिसने यहाँ पर 60 सीट्स जीती हैं। तो सरकार भी इन्होंने ही बनाई है। तो यहाँ पर हेमंत हिमंता बिस्वा शर्मा ये चीफ मिनिस्टर बने हैं, बीजेपी के हैं, और यहाँ पर गवर्नर हैं जगदीश मुखी। इससे पहले सर्बानंदा सोनोवाल यहाँ पर चीफ मिनिस्टर थे। साथ ही ये भी आपको जानना चाहिए कि जो हिमंता बिस्वा शर्मा है ये जलुकबाड़ी कॉन्स्टिट्यूंसी है यहाँ पर, यहाँ से ये चुनाव जीते हैं।
नेक्स्ट स्टेट है हमारे पास केरल। तो केरल में 140 सीट्स हैं, 140 पर ही चुनाव हुए हैं। ये है पूरी लिस्ट और यहाँ पर सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है communist party of India Marxist यानी सीपीआईएम। तो बासठ सीट्स यहाँ पर जीती हैं टोटल 140 में से, ये आप याद रखिएगा। अच्छा तो यहाँ पर Chief Minister हैं पिनराई विजयन, पहले भी यही थे अब भी यही हैं, सीपीआईएम से हैं ये, और गवर्नर है यहाँ पर आरिफ मोहम्मद खान और इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है धर्मडम कॉन्स्टिट्यूएंसी केरल से। साथ ही फ्रेंड्स आपको ये भी जानना चाहिए कि ऐसा पहली बार ये पहले Chief Minister बने हैं केरल में जो कि अपना पाँच साल का कार्यकाल करने के बाद फिर से लगातार दूसरी बार Chief Minister बने हैं। ठीक है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अच्छा, साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए metro man of India E Sreedharan, इनका नाम आपने सुना होगा, तो ये भी इस बार केरला के पलक्कड़ कॉन्स्टिट्यूएंसी से इलेक्शन लड़े थे, लेकिन इन्हें इंडियन नेशनल कांग्रेस के साफी पराम्बिल ने हरा दिया। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ से आपके लिए क्वेश्चन बन सकता है कि ई श्रीधरन किस सीट से लड़े थे, या ये पूछा जा सकता है कि इन्हें किसने हराया है, तो नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट स्टेट है हमारे पास तमिलनाडु। तो तमिलनाडु में दो सौ चौंतीस सीट्स पर इलेक्शन हुए हैं और ये है पूरी लिस्ट। और सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है डीएमके यानी द्रविड़ा मुनेत्र कज़गम। 133 सीट्स इन्होंने यहाँ पर जीती है, ये भी आप नोट डाउन करते रहिएगा। 234 में से 133 जीती है डीएमके ने। तो डीएमके चीफ एम के स्टालिन यहाँ पर Chief Minister बने हैं और इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है कोलाथुर कॉन्स्टिट्यूएंसी, यहाँ से ये जीते हैं और बनवारी लाल पुरोहित तमिलनाडु के गवर्नर हैं। नेक्स्ट है हमारे पास केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी। तो पुडुचेरी में देखिए 30 सीट्स पर इलेक्शन हुए हैं और 30 की अगर हम रिजल्ट की बात करें तो यहाँ पर सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है ऑल इंडिया एनआर कांग्रेस ये, और इसने 10 सीट्स यहाँ पर जीती हैं। दूसरे नंबर पर फिर भारतीय जनता पार्टी रही है और द्रविड़ मुनेत्र कज़गम रही है यानी डीएमके रही है। तो बीजेपी के साथ मिलकर इसने पार्टी ए, सरकार यहाँ पर बनाई है। ठीक है, तो Chief Minister कौन बने हैं? एन रंगा स्वामी। ये कहाँ से हैं? A I N R C party से हैं ये। और यहाँ पर लेफ्टिनेंट गवर्नर यानी उपराज्यपाल हैं तमिलसाई सुंदरराजन, जो कि तेलंगाना की गवर्नर हैं। तो यहाँ पर ये एडिशनल चार्ज यहाँ पर ये निभा रही हैं। और इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या है? एन रंगा स्वामी की इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है थेचेंटावाड़ी, ये कॉन्स्टिट्यूएंसी है इनकी। साथ ही आप ये पॉइंट याद रखिएगा, देखिए जो यहाँ पर लेजिस्लेटिव असेंबली है यहाँ पर 33 सीट्स हैं, लेकिन जो तीन मेंबर्स हैं ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा नॉमिनेट किए जाते हैं, इसलिए यहाँ पर 30 सीट्स पर इलेक्शन हुए हैं। तो I hope आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। अब है आपके लिए फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न। प्रश्न है आपके पास, from which states Sivasagar constituency Akhil Gogoi won legislative election from jail in 2020, यानी किस राज्य के शिवसागर निर्वाचन क्षेत्र से अखिल गोगोई ने जेल में रहते हुए 2021 का ये चुनाव जीता है। इसका आंसर फ्रेंड्स आपको हमें कमेंट बॉक्स में बताना है, कोशिश कीजिएगा जरूर आप कमेंट बॉक्स में बताएं। साथ ही गाइस आप सभी Current Affairs Funda को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं।
दोस्तों, यहाँ पर Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड टेलीग्राम पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके ये जरूर बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you guys.